असलाम वालेकूम एवरीवन वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल नियाजी स्टिचिंग एंड पेंटिंग तो फाइनली फ्रेंड्स हमारे बोर्ट पेंटिंग का थर्ड पार्ट भी आ चुका है और मैं आपको इस वीडियो में पूरी कम्प्लीट बोर्ट दिखाऊंगी तो आईए हम स्टार्ट करते हैं कीवी से तो पहले हम कीवी को बनाने के लिए सेब ग्रीन कलर और वाइट कलर को मिक्स करके उसमें फिल करेंगे इस तरह से यह इस बोर्ड में हमारा दो कीवी है तो हम दोनों को एक साथ बना लेते हैं तो अब हम कीवी के सेंटर में जो हमने ग्रीन कलर फील किया है इसके साइड में उसी को लाइट करके उसमें और वाइट मिला करके उसको लाइट कर लेंगे और फिर बीच में फील कर देंगे और कीवी का नीचे वाला पार्ट हम ब्राउन कलर से बनाएंगे ब्राउन में थोड़ा वाइट भी मिक्स कर देंगे थोड़ा वाइट मिक्स करेंगे बिलकुल और उसमें अप्लाइ करेंगे अब हम ब्राउन कलर सतर्षान परंविशियार मिक्स क्लेक्ट कर favorites Melbourne समस्क्न का दích यह जो हमारा लाइट कलर और डार्क कलर का ज्वां ए उस पर हम प्रम ब्लाइक कलर से डार्ट डाल देंगे और फिर उससे शट्टिंग डाल देंगे आ आ यह आवोकाजो में हमारा थोड़ा वर्क बाकी था हम अभी कर लेते हैं थोड़ा सा वहां पर कर देना है तक कि हमें लगे कि वहां पर कर और यह शेडिंग राउन कलर से देना है अब हम इस टेम को बनाएंगे तो उसको भी ब्राॉण कलर सरी बनाएंगे यह हैंडल बनाने के लिए भी मैंने वही कलर यूज किया जो पॉट बनाने के लिए किया था मैंने ब्राउन कलर में बहुत थोड़ा सा वाइट कलर मिक्स किया है और इसको लाइट करके इस पर अपलाए किया अब हम ब्राउन कलर से यह पॉट का कॉर्णर इस तरह से कर्व कर देंगे अब में बुट को लाइट ऑाइट तरह से अब देंगे यह हैंडल भी मुझे उसी डिजाइन से बनाना था इसलिए मैंने वही वाला मैथड यूज किया है कर्फ करके अब हम बनाएंगे रिबन तो रिबन को बना बनाने के लिए हमने रेड और वाइट कलर को अच्छे से मिक्स कर लेना है पिंक कलर बना लेना अब इस तरह से हम रिबन पर अपलाए कर देंगे अब's च्छे पाइट kरタम पर वाला मैंने रिबbung आप्छ बनाएंगे रिबन और फिर इतना हमें वाइट ही छोड़ देना है ताकि हम उस पर रेड अप्लाइ कर सके अब हम अपने रिबन को इस तरह से शेप देंगे और ये रेड का वर्क हमें तभी करना चाहिए जब हमारा पिक डलर गीला ही हो वर्ना वह सूक जाएगा तो पिर हमारा मिक्स क and पर आह एंट है कि कर कटिस जो से थे क्रवारी को इसे ऩरेन झाल झाल अब हम थोड़ा थोड़ा इसमें वाइट भी यूस कर लेंगे झाल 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 तो यह रिबन हमारा हो चुका है रेडी और यह रिबन के साथ हमारा बोर्ड भी हो चुका है कम्क्लीट और मैंने इस पर वाटर ड्रॉप्स भी बनाए हैं तो वो मैंने इस वीडियो में नहीं दिखाया में नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगे इन्शाल ला तो अभी तक हमारा बोर्ड पेंटिंग ना हमारा बोर्ड का पार्ट रहा अप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और नेक्स्ट वीडियो में आपको ये वाला बोर्ड दिखाने वाली हूँ पेंट करके ये हमारा फ्लावर बोर्ड है तो मैंने आपको एक ट्रेलर दे दिया है तो पिच्चर को वेट करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज असलाम आलेकूम टेक क्यों